Hello students, welcome to all of you in my channel DIPIKA PRAJAPATI। आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो कंटिन्यू 77 एमसीक्यूज से है। हम लोगों ने already part 1, part 2 and part 3 में टोटल 76 तक एमसीक्यूज कंप्लीट किए हुए हैं। आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं 77 से। सो, हमारा आज का एमसीक्यू 77 है, for both security and safety consideration a trade off exist between blanks and blanks. So इसका राइट आंसर है option A, cost and effectiveness. So ये वाला एमसीक्यू ये कह रहा है यदि सिक्योरिटी एंड सेफ्टी दोनों कंसिडरेशन होता है तो ट्रेड ऑफ एग्जिट जो है वो कौन-कौन से सिचुएशन के बिटवीन होता है। सो उसका राइट आंसर है फर्स्ट ऑफ ऑल पहली ब्लैंक जो दी हुई है उसका कॉस्ट एंड सेकंड जो हमारी ब्लैंक है उसका राइट आंसर है इफेक्टिवनेस। देन नेक्स्ट 78 का जो एमसीक्यूज है, which is the minimum requirement of processor for installing Windows Server 2012। यहाँ पर 78 एमसीक्यूज है, ये कह रहा है यदि हम प्रोसेसर इंस्टॉल करने जा रहे हैं विंडोज़ सर्वर 2012 के लिए, सो उसके लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट जो है हमारे प्रोसेसर की वो कितनी होनी चाहिए। सो उसका राइट आंसर है option C 1.4 G H Z, it means gigahertz. So उसकी जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है प्रोसेसर की जो हमें विंडोज़ सर्वर 2012 के लिए इंस्टॉलेशन के लिए चाहिए, सो वो है one four, sorry, one point four gigahertz. Then next 79, which is the minimum requirement of available disk space for installing Windows Server 2012। यहाँ पर यदि विंडोज़ सर्वर 2012 जो है उसमें मिनिमम रिक्वायरमेंट जो होती है डिस्क स्पेस के लिए वो कितनी होनी चाहिए। सो मिनिमम रिक्वायरमेंट जो होती है डिस्क स्पेस के लिए वो थर्टी टू जी बी होनी चाहिए। सो, इसका राइट आंसर है option B thirty two G B. Okay, then next 80, which are the pre installation task for Windows Server 2012। यदि हम लोग विंडोज़ सर्वर 2012 इंस्टॉल करने जा रहे हैं तो उसके पहले हमें कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करने चाहिए। सो, यहाँ पर दिया हुआ है option A backup your data, option B disable your virus protection software, option C turn on Windows firewall and option D all of above. So यहाँ पे जो ए बी सी में दिए हुए सारे के सारे जो टास्क है वो हमें विंडोज़ सर्वर 2012 के प्री इंस्टॉलेशन के पहले, अ, टेक लेना होना चाहिए, स्टेप ले लेना चाहिए। ये वाला बैकअप डेटा ले लेना चाहिए, हमारा जो प्रोटेक्शन सॉफ्टवेयर है उसका वायरस जो है वो उसको डिसेबल कर देना चाहिए, हमारा विंडोज़ फायरवॉल है उसे टर्न ऑन कर देना चाहिए। तो उसका राइट आंसर है option D all of above.
Then next 81, BIOS stands for Basic Input Output System. Then next 82, how many steps are used for creating Windows Server boot disk using Microsoft official tool? यहाँ पर ऐसा कहा है कि हम जब विंडोज़ सर्वर बूटेबल डिस्क बनाते हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिशियल टूल का यूज़ करके, तब हमें कितने स्टेप्स यूज़ करने होते हैं। सो, उसका राइट आंसर है option B 5। Then next 83, how many steps are used for creating Windows Server bootable disk using command prompt? यदि हम कमांड प्रॉम्प्ट का यूज़ करके विंडोज सर्वर बूटेबल डिस्क बनाने जा रहे हैं तब कितने स्टेप्स फॉलो करने हैं? सो, उसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 9। यदि हम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिशियल टूल यूज़ कर रहे हैं तो आप लोगों को आंसर 5 देना है, आप लोगों को 5 स्टेप्स फॉलो करना होता है। लेकिन आप लोग कमांड प्रॉम्प्ट के यूज़ करने के बाद आप लोग बूटेबल बना रहे हो अपने डिस्क, अपना सर्वर, तो उसका राइट आंसर है option B 9। Then next 84, how many steps are used for creating Windows Server bootable disk using third party software? यदि आप लोग कोई थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर है उसका यूज़ करके आप लोग विंडोज सर्वर बूटेबल डिस्क बनाने जा रहे हो तब आप लोगों को कितने स्टेप्स फॉलो करने हैं? तो टोटल 4। मैं वंस अगेन फिर से रिपीट करती हूँ, यदि आप लोग माइक्रोसॉफ्ट टूल यूज़ करने जा रहे हो तो आप लोगों को 5 स्टेप फॉलो करना है। यदि आप लोग बूटेबल डिस्क बनाने के लिए कमांड प्रॉम्प्ट का यूज़ कर रहे हो तो आप लोगों को 9 स्टेप फॉलो करना है। और यदि आप लोग कोई थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर यूज़ करके आपकी विंडोज सर्वर बूटेबल डिस्क बनाने जा रहे हो तो आप लोगों को 4 स्टेप फॉलो करना है। Okay, then next, how many steps for installing Windows Server bootable disk? Then इसका राइट आंसर है total 11 step. Okay, then next, how many steps to assign static IP address to server? यहाँ पर ऐसा कहा है कि यदि आप लोग सर्वर को आईपी एड्रेस स्टेटिक दे रहे हैं तो आप लोगों को कितने स्टेप्स यूज़ करने होते हैं। यहाँ पे डीएचसीपी नहीं कहा है, यहाँ पे स्टेटिक कहा है। तो यदि स्टेटिक आईपी एड्रेस देना है आप लोगों को सर्वर के लिए तब आपको 6 स्टेप्स फॉलो करने हैं। ओके, Then next, how many steps to creating domain controller. यदि आप लोगों को डोमेन कंट्रोलर क्रिएट करना है तो कितने स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे? सो उसका राइट आंसर है ट्वेल्व। यदि आप लोगों को डोमेन कंट्रोलर जो है उसको क्रिएट करना है तो आप लोगों को टोटल ट्वेल्व स्टेप फॉलो करना होता है। Okay, then next, how many steps to promoting server 2012 to domain controller. यहाँ पर ऐसा कहा है कि यदि आप लोगों को सर्वर 2012 जो है वो सर्वर के लिए, डोमेन कंट्रोलर के लिए प्रमोट करना है, तब आपको कितने स्टेप फॉलो करने हैं? तो टेन स्टेप फॉलो करने हैं। वंस अगेन, डोमेन कंट्रोलर जो है उसको क्रिएट करना है तो आप लोगों को ट्वेल्व स्टेप फॉलो करना है, और आप लोगों को डोमेन कंट्रोलर प्रमोट करना है तो प्रमोट के लिए टेन स्टेप फॉलो करना है। Okay, then how many steps to adding D H C P WINS role. आप लोगों को यदि विंस रोल है जो डी एच सी पी का उसको ऐड करना है तो ट्वेल्व स्टेप फॉलो करना है। सो उसका राइट आंसर है option C twelve. Then how many steps to adding file server and print server. यदि आप लोगों को file server and print server अपने पीसी में इंस्टॉल करना है, ऐड करना है, तब आपको nine otherwise eleven step follow करना है। सो इसका राइट आंसर है nine otherwise eleven. Then next ninety one, D S L stands for digital subscriber line. इसका राइट आंसर है option B digital subscriber line. Then next, what are variation of D S L. So यहाँ पे जो दिया गया है वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेरिएशन है डी एस एल का। वो एक्स डी एस एल है, ए डी एस एल है and R A D S L है, वो सारे के सारे डी एस एल के वेरिएशन है। सो इसका राइट आंसर है option D all of above. Then next ninety three, how many types of S S L V P N. यदि S S L V P N आप लोग यूज़ कर रहे हो तो उसके कितने टाइप्स है? सो टोटल टू टाइप्स है S S L V P N के। सो उसका राइट आंसर है option B. Then site to site V P N, यदि site to site V P N use करो या S S L V P N use करो उसका टाइप्स दो ही है। सो सेम आंसर है ऑप्शन यहाँ पे ए है टू, जो site to site V P N के टू टाइप्स होते हैं वो ही यूज़ होते हैं। Then ninety five, what are the V P N protocol. So यहाँ पर जो दिया गया हुआ है वो I P security, L two T P, S S L, T L S, otherwise tunnelling point to point, it means P P T P, ये सारे के सारे जो होते हैं वो वी पी एन के ही प्रोटोकॉल होते हैं। सो यहाँ पे राइट आंसर है option D all of this. Then ninety six, C A T V stands for, यहाँ पर दिया गया है Community access television and community antenna television. So दोनों के दोनों जो है ए एंड बी वो राइट आंसर है। सो उसका ऑप्शन डी जो है both A and B is the right answer of C A T V. Then next 97, Q A M stands for quadratic amplitude modulation. So इसका राइट आंसर है quadratic amplitude modulation. Okay, then next 98, fill the blank voice blank internet protocol. So इसका राइट आंसर है voice over internet protocol. Okay, then next 99, which goals to use domain. So यहाँ पे बहुत सारे गोल्स दिए हैं ए बी एंड सी में। सो उसका राइट आंसर है option D all of them. यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव बाउंड्रीज है, रिप्लिकेट इंफॉर्मेशन है, अप्लाई ग्रुप पॉलिसी है, जो सारे के सारे हमारे डोमेन है उसके गोल है। सो उसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। देन 100 नंबर का जो एमसीक्यू है वो है Active Directory Rights Management Services is designed to give complete control of all documents stored in RMS enabled application. This statement is true या false? So उसका राइट आंसर है यहाँ पर दिया गया है ए एंड बी। सो उसका राइट आंसर है ट्रू। यहाँ पर मैंने हाईलाइट नहीं किया है, लेकिन उसका राइट आंसर जो है वो ट्रू है, बिकॉज जो एक्टिव डायरेक्टरी की जो मैनेजमेंट सर्विसेज होती है उसका कम्प्लीटली कंट्रोल जो होता है वो R M S enable application के थ्रू होता है। सो ये वाला आंसर जो है वो ऑब्वियसली ट्रू है। ओके, देन नेक्स्ट 101 जो है वो हमारा R A R P stands for, it means reverse address resolution protocol. So यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो दिया है उसका राइट आंसर है। अब हम जो नेक्स्ट हमारा वीडियो लेक्चर आएगा वहाँ से हम कंटिन्यू करेंगे 102 एमसीक्यूज़ के साथ। तब तक आप लोगों ने यदि पार्ट 3, पार्ट 2 एंड पार्ट 1 नहीं देखा है तो सबसे पहले आप लोग पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 कंप्लीट करें, उसके बाद ये वाला वीडियो देखें तो आप लोगों को जो फर्स्ट से लेके यहाँ तक के जो एमसीक्यूज़ है वो सारे के सारे मिल जाएंगे। और आप लोगों को यदि मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है और अंडरस्टैंड हो जाता है तो आप लोग अपने जो फ्रेंड्स हैं डिप्लोमा कंप्यूटर इंजीनियरिंग सेम 6 में उसके साथ भी ये शेयर कर सकते हैं। So please, uh, share, like and subscribe and press the bell icon for the notification. So once again thanks to all of you dear all students. Okay, so अब हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलते हैं 102 एमसीक्यूज़ के साथ पार्ट 5 में। ओके।